प्रिजापति समाज बिगाड सकता है जहां सी लोकसवाद चुनाओं का समीकराई 2024 लोकसवाद चुनाओं जहां सी एक नई पठकथा लेख सकती है आज भागीदारी पार्टी पी के राष्टी प्रिमुख महासचे महिस चंद्रा ने टेहरोली के बवनुवा में नुक्र सभा कर समाज की एक जुटता पर बल दिया उन्होंने का कि भागीदारी पार्टी ने असभा जहां सी लेलत पुर्लोक सभा से रोहिणी प्रिजापती को अपना प्रित्यासी बनाया है जिने भारी मतों से बजय बनाने का काम प्रिजापती समाज को ही करना है जहां सी लेलत पुर्लोक सभा में करीब दो लाग प्रिजापति गुर्सान साथ बनाने से कोई नहीं रोख सकता है हम आपको सुनाते हैं मैस चंद्रा क्या कोछे कहा है उन्होंने कि अब किने मुद्धों को लेकर चुनाव रड़ा रहे देखिए भागीदारी पार्टी कि उत्तर प्रदेश के कि 22 लोग सब्सक्राइब अपने प्रत्यासी फाइनल पर उसी के कड़ी में आपके जहासी चिया लिस्स से रोहिडी प्रजापति को भाजीदारी पार्टी में पुनावी द्वार बने हैं हम चाहते हैं यदि हमारी सरकार बनी इस देश में तो गरीबों को भी नहीं अमीरों को भी किसी जाती धर्म का व्यक्ति हो उसके बेटा बेटी को फिरी सिछा देने का काम भागीदारी पार्टी की सरकार करें हम चाहते हैं कि प्राथ्मिक अस्तर से तकनिकी सिछा देने का काम हमारी सरकार करेगा और इस देश में गरीबों को पिजली 500 यूनिट फिरी देने का काम भागीदारी पड़ती करेगे। चात चात्राइं पेपर देने जा रहे हैं। जो बड़ी राष्टी इस्तर की पार्टी कहीं से बन क्याती हैं का भागीदारी पार्टी उत्तर प्रदेशनी भारत के फारा राज्यों में चुनाल वड़ गई है। पहले बड़ी पार्टी के पास पोट इच्टिये हुआ करती थी कि जो तमाम जो उपेच्छित जातियां हैं। वो उनको बोट देते थे। अब जिसकी हिस्सेदारी आज तक 76 साल का अजादी के 76 साल से नहीं मिली है। लेकिन यह भागीदारी नहीं देना चाहते हैं। जाती होती है। अभी नुकड सवा को संबोदित कर रहे थे तब आपने एक बक्तब दिया था कि नोट के साथ बोट भी हमें चाहिए। देखे हम चाहते हैं। उसको एक उर्पया जरूर याद आएगा कि हमने एक उर्पया अपनी पार्टी आगीदारी पार्टी मानी स्री प्रेम चंद प्रजापती जी को दिया हूं। तो ओभी पोट अपनी आगीदारी पार्टी के नेताओं के एक दो भोटू बारल हैं बराबर आपका भी साथ उसमें है प्रेम चंद प्रिजापती जी का भी है ओम प्रकास राजवर जी के साथ तो बो तो सपा में चलेगा साथ बीजेपी में। देखे ये ओम प्रकास राजवर जी के दूसे हैं उसमें आपकी भोटू है तो आप उनके साथ रिसा नहीं लगता कि कहीं आप उनके साथ जाए ? अब राजभर जी की पार्टी अलग है अधारा सिंग बसपा से हैं हमने समाज के नाते मुझफर नगर में समर्थन दिया और श्री ओम प्रकास राजभर जी को समर्थन इसलिए दिया चुकि यह अति पिछड़े अतिदलित जो दभी कुछली जातिया हैं उनके हिस्सेदारी क सवार को लेकर लग वा याद दूसरे मन्मर कांसी राम जी है मन्मर कांसी राम जी विकास की मुखधरा कांतिम पायदान पर बैठे़ गए पहले तो सपा में चले गये तीशram बात पर से बीजे पी में राजनेत राजनीत में हर बेच्टी चाहता है जब मैं सक्ता में रहू बोट नहीं देना है अगर वो बीजेपी में चले जाए तो नहीं है कि आप एक महीने यहाँ जाओ एक महीने आ लेकिन लालू जी से गढ़ बंदन नहीं करूंगा किये कि नहीं किये यानि और लास लीला हम करे तो अच्छा यह कोई माने नहीं रखा एक बीजेपी ज्यादा तर राम मंदर को मुद्दा बनाती इस वार क्या मुद्दा वो काया काम कर पाएगा बीजेपी सबसे जुट्ध मुद्दा दें है कि उनकेता जुट बोलते हैं नापूर में दी जाती है नापूर में राम किसी एक यह क्या भागवान रजिष्टी करा लिएगा बहुत्धवान के उससे बड़ा पुजारी कान होगा बताइए, मर्यादा पुश्वत्तम स्री राम जीजी के विचारों पर चलने वाला मैं वेक्ति हूँ, मैं उनकी पूजा करता हूँ, मैं तो भाजपा में नहीं हूँ, अगर भाजपा का ये एजंडा था, कि भाई हम भगवान राम का मंद अगर बोट देरा हो, सबसे बड़ा पागल है, बोट हमेशा विकास के नाम पर देना चाहिए, जो पार्टियां विकास करें, भाजपा सरकार में सबसे ज्यादा जाति जुल्मत्या तारु पिल लूट हत्वा बलतकार बना हुआ है, एक मिनट, योगी जी कह रहा है थे, कि उत्तर प्रदेश में हमने सबसे ज्यादा रोजगार देने का काम किया, 62,000 पुलिश डिपार्टमेंट की बैकंसी निकली, आपने देखा, 50,000 से अधिक, बेरोजगारों ने आवेदन किया, ओ भी 25 साल के कम बाले, अब 25 के ऊपर कितने हैं, उसकी कोई आकड़ा नहीं, आज बताओं महांगाई करम उतकर सुपर है, आर्ती जनता पार्टी का कोई भी नेता बोलने को तयार है, यहीं मोदी जी, 2014 में कहें अच्छे दिन ले आउंगा, उस समय बुरे दिन की सरकार्टी, आर्ती जनता पार्टी का एक एक पता जिकारी, बोल लगाडा हर्मुनिया बुरे दिन की सरकार में जो सरसो का तेल पचास रुपया लीटर था, आज 200 रुपया लीटर, जो गैस सिलंडर 400 रुपय में था, आज 12 रुपया में अब मोधिज जब गारंटी ले रहे हैं, गरीबों को भिकमंगा मराने की गारंटी ले रहे हैं, लेकिन गरीबों को नहीं दिखाई दे रहा है, दिखाई तब देगा चार जुन के बाद, अज उनकी सरकार बन गई तब, अच्छा आपके जहांसी लोक सभासे, यह आपके पार्टी के दूर से प्रत्यासी है साय था, एक बार और आपकी पार्टी से चुनाव लडा था, सुनिल प्रजापती जी नहीं है, सुनिल प्रजापती जी भागीदारी आंदोलन मंच से चुनाव लडे था, तो इस बार सुनिल प्रजापती जी प्रत्यासी नहीं है, सुन